हेलो फ्रेंड्स, मैं निखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel C G P S C e pathshala में। C G P S C e pathshala में आज हमारा टॉपिक है छत्तीसगढ़ करेंट अफेयर, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं पंद्रह से लेकर के इकतीस अक्टूबर तक के छत्तीसगढ़ के सारे इंपॉर्टेंट करेंट अफेयर्स पर। देखिए, हमारे जो करंट अफेयर वाला वीडियो और जो इकोनॉमिक सर्वे सर्वे वाला जो वीडियो है, ये अभी थोड़ा टाइम टू टाइम नहीं आ पा रहा है। उसके कुछ रीजंस है। एक तो आपका जो है पूरा ये ईयर एंड होने वाला है, मेरी खुद की कुछ आपके ऑफलाइन क्लासेस चलती है तो उनका जो है लॉकडाउन के कारण वो भी आपके ऑनलाइन में कन्वर्ट हो गया है, तो उनको क्लासेस प्रोवाइड कराना, और मेरे भी अभी कुछ इन दिनों जो है काफ़ी बिजी शेड्यूल हो गया है, तो उस कारण से क्या है वीडियो अभी रेगुलर नहीं हो पा रहा है। हमने करंट अफेयर का जो है टेन टेन डेज़ का वीडियो सीरीज स्टार्ट किया था, लेकिन वो टेन डेज़ ना होकर के फिफ्टीन फिफ्टीन डेज़ इसे अभी कुछ महीनों के लिए कन्वर्ट किया गया है। ठीक है, वीडियो आने में भले कुछ टाइम लग सकता है, कुछ दिन लेट हो सकता है, लेकिन वीडियो आएगा। ठीक है, वीडियो की कंटिन्यूटी बनी रहेगी। वीडियो आने में भले लेट हो जाएगा, लेकिन वीडियो की कंटिन्यूटी बनी रहेगी, वीडियो आने बंद नहीं होंगे। ठीक है, तो थोड़ा सा अगर डिले होता है तो उसको थोड़ा सा आप लोग भी अपने हिसाब से थोड़ा एडजस्ट कीजिएगा, बाकी वीडियो आते रहेंगे। ठीक है, देखिए ध्यान समझते हुए चलिएगा। सबसे पहले नंबर पर है आपकी फूलबासन बाई। फूलबासन बाई, देखिए ये फूलबासन बाई कौन है? फूलबासन बाई एक समाज सेविका है, जिन्हें इनके कार्यों के लिए, यानी कि समाज सेवा के कार्यों के लिए वर्ष दो हज़ार बारह में इन्हें पद्मश्री के सम्मान से नवाजा गया था। फूलबासन बाई अभी हाल फिलहाल में चर्चा में रही क्योंकि इन्हें के बी सी के स्पेशल एपिसोड कर्मवीर में इन्हें बुलाया गया था। के बी सी के स्पेशल एपिसोड कर्मवीर, जो आपका कौन बनेगा करोड़पति है, हर साल जो है ये अपना एक स्पेशल एपिसोड चलाता है कर्मवीर के नाम से, जिन्होंने इस आपके कर्मवीर वाले एपिसोड में जिन्होंने समाज के लिए कुछ विशेष कार्य किए हैं, ऐसे व्यक्तित्व को उसमें बुलाया जाता है। तो हमारे छत्तीसगढ़ से जो है आपकी फूलबासन बाई, फूलबासन बाई को इस आपके के बी सी के कर्मवीर के बी सी के कर्मवीर वाले स्पेशल एपिसोड में इन्हें बुलाया गया था। इस स्पेशल एपिसोड में इन्होंने पचास लाख रुपए की राशि जीती। हमारे लिए के बी सी और आपके कर्मवीर एपिसोड ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फूलबासन बाई आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इन्हें पद्मश्री से कब सम्मानित किया पूछा जाए तो वर्ष दो हज़ार बारह में समाज सेवा के कार्य के लिए इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया था। ठीक, देखिए इनका जो संबंध है ये है आपकी राजनांदगांव जिले से। राजनांदगांव जिले में इनका निवास है। इनके द्वारा किए गए कुछ प्रमुख कार्य, इन्होंने आपके महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में जो है आपके कार्य किए। मां बमलेश्वरी जनहितकारी समिति का गठन किया। यह एक स्व सहायता समूह, महिलाओं के महिलाओं का एक स्व सहायता समूह, यानी कि महिलाओं को रोजगार देने के लिए, उनसे उन्हें जो है कार्य के एवज में उन्हें भुगतान करने के लिए बनाया गया एक समूह है आपका मां बमलेश्वरी जनहित जनहितकारी समिति। सेकंड नंबर पर है आपका मां बमलेश्वरी वृद्धा वृद्धा आश्रय एवं ट्रेनिंग सेंटर, यानी कि जो महिलाओं को, जो आपकी बुजुर्ग महिला या आपकी परित्यक्त महिला, विधवा महिला है, उनके लिए आपका एक आश्रम बनाया गया है। ठीक है, विधवा महिलाओं के लिए भी आश्रम बनाया गया है, बुजुर्ग महिलाओं के लिए भी आश्रम बनाया गया है, और महिलाओं के लिए ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया है ताकि वो जो है अपने पैरों पर खड़े हो सके, अपना एक खुद का एक स्वरोजगार विकसित कर सके। ठीक, तो आपके मां बमलेश्वरी वृद्धा आश्रय व ट्रेनिंग सेंटर ये भी इनके द्वारा खोला गया है। एक और इनके द्वारा अपने स्तर पर चलाई जा रही योजना है रामकोठी योजना।
रामकोठी योजना जो कि आपके भूखे बच्चों के भोजन की व्यवस्था करती है। इस योजना के तहत जो है आपके जो फूलबासन बाई है वो अपने आसपास के क्षेत्रों के लोगों को प्रतिदिन दो दो मुट्ठी चावल दान करने के लिए प्रेरित करती है और हर हर सप्ताह जो है आपके दो रुपए इस आपके रामकोठी योजना के तहत एकत्र किया जाता है ताकि जो बच्चे भूखे हैं उनके लिए जो है आपके भोजन का व्यवस्था किया जाए। तो यह है आपकी फूलबासन बाई। फूलबासन बाई से रिलेटेड एक ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि वर्ष दो हज़ार बारह में इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से समाज सेवा के कार्य के क्षेत्र में जो है इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से नवाजा गया था। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके अशोक चक्रधारी। अशोक चक्रधारी, ये अशोक चक्रधारी कौन है? ये है आपके शिल्पकार या इन्हें हम कह सकते हैं कुम्हार। कुम्हार मतलब मिट्टी के कार्य करने वाले, इन्हें शिल्पकार कहना ज्यादा बेटर है। ये आपके मिट्टी से जो है, मिट्टी के एक शिल्पकार है, मिट्टी से अलग अलग आपकी आकृति कलाकृति बनाते हैं। अशोक चक्रधारी ये हाल फिलहाल में चर्चा में क्यों आए? इन्होंने एक दिया बनाया है जो कि आपके साइफन विधि पर कार्य करता है। साइफन दिया, साइफन विधि पर कार्य करने वाला इन्होंने एक दिया बनाया है। इस दिया की विशेषता क्या है? ये एक बार में कंटिन्यू जो है चौबीस से चालीस घंटे तक यह लगातार जल सकता है। ठीक है, दिया को अगर जलाया जाएगा तो वो एक बार में चौबीस यानी कि मिनिमम चौबीस घंटे और मैक्सिमम चालीस घंटे तक यह दिया जल सकता है। यह साइफन विधि पर कार्य करने वाला एक दिया है। देखिए ये दिया की आकृति कुछ इस प्रकार की है। इसका मूल्य इन्होंने दो सौ से ढाई सौ रुपए के आसपास इसका मूल्य रखा है। देखिए साइफन विधि क्या होता है, जैसे कि हमारे जो प्रदेश में एक हमारा एशिया का पहला साइफन बांध भी मौजूद है। साइफन विधि होता क्या है? साइफन विधि का मतलब देखिए, जो आपका साइफन बांध क्या होता है, साइफन बांध में जो है आपके एक वाटर लेवल एक वाटर लेवल मेंटेन रहता है। जैसे ही उस लेवल से ऊपर अगर वाटर आता है, यानी कि जल का संग्रहण उस लेवल से ऊपर होता है, तो ऑटोमेटिकली जो आपका एक्स्ट्रा जो जल है, एक्स्ट्रा जो वाटर है, वो ऑटोमेटिकली बह करके निकल जाता है। ये कहलाता है आपका साइफन विधि। तो उसी प्रकार इस साइफन विधि पर ही उन्होंने जो है आपका एक साइफन दिया बनाया है। साइफन दिया, जैसे ही आपके इस दिया में जो है आपका तेल का स्तर कम होगा, ऑटोमेटिकली तेल रिस करके इस दिया में आ जाएगा। ठीक है, ऐसा नहीं है कि चालीस घंटा या चौबीस घंटा लगातार यह दिया जो है बिना तेल का जल रहा है। इसमें तेल संग्रहण की ऐसी क्षमता रखी गई है कि जैसे जैसे यहां पर जो है आपके दिए का तेल खत्म होगा, वो ऑटोमेटिकली रिस करके इस दिए में एकत्रित होते जाएगा। ठीक है, साइफन विधि, अगर साइफन विधि समझ नहीं आ रहा तो आपको एक सबसे बेस्ट एग्जांपल दे रहा हूं, आप डेली लाइफ अपने घर में यूज करते हैं। सुनने में ये ये एग्जांपल आपको अटपटा लगेगा, लेकिन हाँ, जहां एग्जांपल मिले उसे आप ग्रैब कर लीजिए। ये एग्जांपल मिलेगा आपके टॉयलेट सीट में। टॉयलेट सीट में अगर आप देखेंगे तो वहां पर जो है पानी का लेवल हमेशा मेंटेन रहता है। टॉयलेट सीट में आप जितना भी पानी डालें उसमें पानी कभी भरता नहीं है, एक लेवल मेंटेन रहेगा। तो टॉयलेट सीट में भी जो है आपके साइफन, जो आपका टॉयलेट सीट है वो भी आपके साइफन साइफन मेथड पर वर्क करता है। जब आपके घर का कंस्ट्रक्शन चल रहा होगा तब उस समय जो है आप देखे होंगे इस शेप में आपका पाइप लगाया जाता है, ये भी आपके साइफन मेथड पर वर्क करता है आपके घरों में यूज होने वाला टॉयलेट सीट। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है वो। ठीक, नेक्स्ट देखिए, ये जो आपके अशोक चक्रधारी है, इन्होंने एक कला केंद्र, ठीक है, ये कोंडागांव जिले से संबंधित है। इसी कोंडागांव जिले में इन्होंने अपना एक छोटा सा कला केंद्र ही बना करके रखा है।
झिटकू मिटकी, झिटकू मिटकी कला केंद्र, जहां पर वो मिट्टी से अलग अलग आकृति बनाते हैं, अलग अलग एक अलग अलग प्रकार के आपकी जीवंत मूर्तियां बनाते हैं। ठीक है, तो ये अलग अलग जो है मिट्टी से अपने वर्क, यानी कि जो मिट्टी के जो वर्क है, मिट्टी के बर्तन, मिट्टी की मूर्तियां, ये सभी के सभी चीजें बनाते हैं। इन्हें इनके कार्यों के लिए जो है आपके नेशनल मेरिट अवार्ड, केंद्र सरकार के द्वारा नेशनल मेरिट अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। ठीक है, काफी हाईलाइट में रहे आपके अशोक चक्रधारी, इनका नाम याद रखिएगा। ठीक है, इन्होंने लगातार आपके चौबीस से चौबीस से चालीस घंटे तक लगातार जलने वाले दिए को इन्होंने बनाया है। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके multi modal logistic park. Multi modal logistic park, देखिए देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क ये बन करके तैयार होने वाला है आपकी जोगी घोपा असम। असम के जोगी घोपा में, असम राज्य के जोगी घोपा में आपका देश का पहला मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क आपका निर्मित होने वाला। लॉजिस्टिक पार्क का मतलब जैसे कि आपके किसी वस्तु का आपका ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, एक स्थान से दूसरे स्थान तक उसे ले जाया जा रहा है, तो उन वस्तुओं को किसी एक जगह एकत्र करके रखा जाता है, वो कहलाता है आपका लॉजिस्टिक। अगर इसको आपको एक एग्जांपल दूं तो जैसे आपके समुद्र के किनारे जो है शिप से जो बड़े बड़े कंटेनर जो आपके उतरते हैं, जो कंटेनर को जो एक जगह इकट्ठा करके रखा जाता है वो कहलाता है आपका लॉजिस्टिक। ठीक, तो ये लॉजिस्टिक के तहत क्या किया जा रहा है, देखिए देश का पहला आपका मल्टी मॉडल जो लॉजिस्टिक पार्क है ये आपके जोगी घोपा असम में इसे बना, ये जो है आपके बनकर तैयार होने वाला है। इसका इसकी विशेषता क्या है, ये जो आपका लॉजिस्टिक पार्क जहां पर विकसित किया जा रहा है उसे रेल, रोड, जल, वायु मार्ग से इसे जोड़ा जाएगा। यानी कि जो पार्क जो है, इस पार्क को ऐसे जगह पर विकसित किया जा रहा है जहां पर आपके रोड की कनेक्टिविटी हो, रेल की कनेक्टिविटी हो, आपके वाटर ट्रांसपोर्ट की कनेक्टिविटी हो, आपके एयर ट्रांसपोर्टेशन की कनेक्टिविटी हो। रेल, रोड, जल, वायु परिवहन, ताकि सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में आसानी हो। ठीक है, पूरे देश भर में आपके बाईस एम एम एल पी यानी कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क विकसित किए जा रहे हैं। इस बाईस आपके स्थानों में से एक हमारा रायपुर भी इस मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क के अंतर्गत आता है। ठीक है, हमारे रायपुर में भी आपका एम एम एल पी यानी कि मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क प्रस्तावित है। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। संख्या कितनी है ये इंपॉर्टेंट है। पहला कहां पर आपका विकसित किया जा रहा है ये इंपॉर्टेंट है, कथन आधारित प्रश्न बन सकता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपकी Sarna ethnic resort. Sarna ethnic resort जो कि आपके जशपुर जिले में इसे विकसित किया गया है। ठीक है, बाला छापर एक गांव का नाम है जशपुर जिले का, जशपुर जिले के बाला छापर ग्राम में आपके सरना एथनिक रिसोर्ट विकसित किया गया है। ये जो आपकी जो जो आपका सरना एथनिक रिसोर्ट जो आपका स्थापित किया गया है, ये आपके भारत सरकार की स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत ट्राइबल टूरिज्म सर्किट में इसे शामिल किया गया है। देखिए, स्वदेश दर्शन योजना भारत सरकार जो है पूरे पर्यटन क्षेत्र को, पूरे भारत भर के पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए उसने प्रारंभ की है स्वदेश दर्शन योजना। इस स्वदेश दर्शन योजना के अंतर्गत अलग अलग परिपथ, अलग अलग सर्किट विकसित किए जा रहे हैं, जैसे कि आपका राम वन गमन परिपथ यानी कि राम सर्किट, कृष्ण सर्किट, बौद्ध सर्किट, जैन सर्किट, tribal circuit, eco circuit. तो ऐसे ऐसे जो है आपके अलग अलग पर्यटन क्षेत्र को कनेक्ट करते हुए सर्किट या परिपथ बनाए जा रहे हैं। तो इसी ट्राइबल सर्किट के अंतर्गत हमारे प्रदेश में और भी आपके आपके जो है एथनिक रिसोर्ट, इको रिसोर्ट विकसित किए गए। हम पहले देख चुके हैं, जैसे कुरदर हो गया, बैगा रिसोर्ट हो गए, हम पहले के भी आपके वीडियो में इसे कवर करते आ रहे हैं। तो वैसे ही एक नया रिसोर्ट बनाया गया है आपका सरना एथनिक रिसोर्ट। एथनिक का मतलब क्या होता है? एथनिक का मतलब होता है आपकी नृजाति संस्कृति से रिलेटेड, यानी कि मानव मानव नर जाति, नृजाति संस्कृति से संबंधित जो आपका एक रिसोर्ट बनाया जा रहा है। देखिए, ये जो रिसोर्ट है ये आपके इस जशपुर अंचल में रहने वाले जो आपके आदिवासी है, ठीक है, जो जनजातियां है, उनके जीवन शैली पर आधारित, उनके रहन सहन पर आधारित, यानी कि यहाँ का जो रिसोर्ट, यहाँ के जो रिसोर्ट में जो घर बनाए गए हैं तो वो घर उसी प्रकार से है जैसे आपके आदिवासी और जनजातियों की झोपड़ियां होती है। वो जिस बर्तन में खाते हैं वो बर्तन वहां पर मौजूद है, जिस तरीके से रहते हैं, जो कपड़े पहनते हैं, जो उनकी जीवन शैली है, खान पान की सामग्री, पीने की सामग्री, रहने की सामग्री, ये सभी के सभी आपके इस आपके सरना एथनिक रिसोर्ट में उपलब्ध कराए जाएंगे। सरना, ध्यान देने वाले, ये थोड़ा सरना को ध्यान दीजिएगा। सरना जो है ये जशपुर अंचल में निवास करने वाली जो उरांव जनजाति है उनकी इष्ट देवी है आपकी सरना, सरना देवी, उसी के नाम पर रखा गया है आपका सरना एथनिक रिसोर्ट का नाम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका बूढ़ा तालाब। बूढ़ा तालाब अभी इन दिनों काफी चर्चा में रहा है। ये जो बूढ़ा तालाब है ये आपके रायपुर जिले में स्थित है। इसका निर्माण चौदहवीं सदी के आसपास आपके हैहयवंशी शासकों, यानी कि जिन्हें हम कलचुरी शासक के नाम से भी जानते हैं, आपके कलचुरी शासकों ने इस बूढ़ा तालाब का निर्माण कराया था। इस तालाब को आपके विवेकानंद सरोवर के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि जब आपके स्वामी विवेकानंद हमारे छत्तीसगढ़ में रायपुर प्रवास में आए थे तो कहा जाता है कि संध्या के समय वो इसी तालाब के किनारे पर आकर के विश्राम किया करते थे। तो इनके इन्हें स्वामी विवेकानंद से जुड़ी हुई यादों को बनाए रखने के लिए इस बूढ़ा तालाब का जो नाम है इसे विवेकानंद सरोवर का भी नाम दिया गया है। ठीक, देखिए अभी हाल फिलहाल में जो बूढ़ा तालाब है काफी चर्चा में रहा। बूढ़ा तालाब को पर्यटक के रूप, पर्यटन क्षेत्र के रूप में इसे विकसित किया जा रहा है। उसका भी बहुत, उसके भी कारण है। जो आपका जो बूढ़ा तालाब है ये लगातार अपनी पहचान खोते जा रहा था। रायपुर जो कि काफी डेवलप्ड आपका सिटी है, यहाँ पे अतिक्रमण का शिकार हो रहा था आपका बूढ़ा तालाब, यानी कि बूढ़ा तालाब को पाटते हुए उसके ऊपर बड़े बड़े बिल्डिंग्स बनाए जा रहे थे। ये आपकी जो बूढ़ा तालाब है इसमें गंदगियां फैलाई जा रही थी। तो इसके ऐतिहासिक महत्व को देखते हुए, इसके ऐतिहासिक महत्व को बनाए रखने के लिए इसे जो है पर्यटन क्षेत्र के रूप में विकसित किया जा रहा है। देखिए यहां पर जो है आपका प्रदेश का पहला फिश एक्वेरियम यहां पर बनाया जा रहा है टनल शेप में, यानी कि जो आपका जो बूढ़ा तालाब है, बूढ़ा तालाब में तालाब के बीचों बीच टनल यानी कि गुफा शेप में एक आपका एक गुफा, एक लंबी गुफा बनाई जाएगी तथा जो भी आपके यहाँ पर पहुंचेंगे, जो लोग पहुंचेंगे वो गुफा में उस गुफा को पार करते हुए आसपास जो है आपके समुद्री जीवों को देखते हुए चल सकते हैं। तो यह है आपका प्रदेश का पहला फिश एक्वेरियम, यह भी आपका बूढ़ा तालाब में बनाया जा रहा है। देश का सबसे ऊंचा फाउंटेन, ठीक है, देश का सबसे ऊंचा फाउंटेन यानी कि जो आपके फव्वारा, ठीक है, हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा दावा किया जा रहा है कि यहां पर हम एक ऐसा फाउंटेन विकसित किए कर रहे हैं जो प्रदेश का सबसे बड़ा, सबसे ऊंचा फाउंटेन होगा। ठीक है, यहां पर जो है आपके वाटर लेजर लाइट शो की व्यवस्था की जा रही है, यानी कि जो लेजर लाइट रहते हैं उससे समुद्र के पानी के सॉरी उससे जो है आपके बूढ़ा तालाब के पानी के ऊपर अलग अलग आकृतियां बनाई जाएगी, किसी जीव की आकृति, पक्षी की आकृति, तो एक प्रकार का आपका जो है लेजर लाइट शो की व्यवस्था की जा रही है इस बूढ़ा तालाब में। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसमें ये पहला वाला सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि प्रदेश का पहला फिश एक्वेरियम कहाँ कहाँ बनाया जा रहा है, तो बूढ़ा तालाब रायपुर में। नेक्स्ट है आपके रावण की नग्न प्रतिमा का वध। ठीक है, रावण की नग्न प्रतिमा का वध अभी हाल फिलहाल में आपका जो है बस्त जो आपका जो दशहरा है, ठीक है, जो विजयदशमी जो है वो संपन्न हुआ। अलग अब हमारे छत्तीसगढ़ के जो है सभी स्थानों में लगभग जो है रावण को जला करके, रावण का पुतला दहन करके आपका विजयदशमी यानी कि दशहरा मनाया जाता है। लेकिन हमारे प्रदेश का धमतरी जिले का नगरी नगरी ब्लॉक एक ऐसा जगह है जहां पर रावण का पुतला नहीं जलाया जाता, रावण का वध किया जाता है। रावण की मिट्टी की प्रतिमा बनाई जाती है, उसकी मिट्टी की मूर्ति बनाई जाती है, एक नग्न प्रतिमा बनाई जाती है। देखिए ये बनाया जाता है आपके नगरी ब्लॉक धमतरी, धमतरी जिले के नगरी ब्लॉक में। इस नगरी ब्लॉक में जो है एक गांव आता है आपका सोना मगर ग्राम, सोना मगर ग्राम या सोना मगर गांव। ठीक, इस गांव के जो आपके रहने वाले लोग हैं ये आपके रावण की रावण की मिट्टी की नग्न प्रतिमा बनाते हैं तथा इस प्रतिमा को जो है यहीं पर आपके जो गांव है, गांव में पास में ही एक मंदिर है, माता का मंदिर, वहां पर जाकर के एक खड्ग यानी कि एक तलवार मौजूद है, उस तलवार से रावण का शिरोच्छेदन यानी कि रावण का जो आपका सर है उसे तलवार से काटते हैं। फिर शरीर पर जो है रावण की मिट्टी के शरीर पर काफी बार प्रहार किया जाता है, जिसके पश्चात जो वहां पे जो ग्रामीण जो है तलवार से प्रहार किए जाने के पश्चात रावण की मिट्टी को नोचने के लिए दौड़ पड़ते हैं, यानी कि उसकी मिट्टी को एकत्र करने के लिए दौड़ पड़ते हैं। ध्यान देने वाली बात यह है कि जो रावण का जो आपकी नग्न प्रतिमा का जो वध किया जा रहा है, इसमें महिला और बच्चों का शामिल होना वर्जित है, यानी कि महिलाएं और बच्चे इस आपके रावण वध में शामिल नहीं हो सकती। सुनने में अटपटा लगता है, थोड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट आया हुआ प्रश्न है। प्रश्न पूछा गया था कि प्रदेश के किस स्थान पर रावण की नग्न प्रतिमा का वध किया जाता है विजयदशमी के अवसर पर, तो कहां पर? धमतरी नगरी ब्लॉक में। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका स्टेट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा। अभी हाल फिलहाल में आपके साई साई यानी कि आपके स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा बिलासपुर जिले बिलासपुर जिले को स्टेट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा दिया गया है। ठीक है, state centre of excellence, excellence यानी कि खिलाड़ियों से संबंधित, खिलाड़ियों के एक्सीलेंस से संबंधित। देखिए बिलासपुर जिले का जो आपका बहतराई है, बहतराई को आप बहतराई में आपका एक्सीलेंस सेंटर खोला जाएगा। देखिए इस एक्सीलेंस सेंटर में आपके एथलेटिक, तैराकी, कुश्ती के लिए जो है आपके सेंटर बनाए जाएंगे। साथ ही साथ जो आपके साई के द्वारा जो है रायपुर में छत्तीसगढ़ आवासीय हॉकी एकेडमी बनाए जाने का जो है प्रस्ताव यहां पर रखा गया है। खेलो इंडिया योजना के तहत जो है आपकी यह आपका एकेडमी बन रहा है। रायपुर का जो आपका छत्तीसगढ़ आवासीय हॉकी एकेडमी जो है ये आपके खेलो इंडिया योजना के तहत बनाया जा रहा है। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि स्टेट सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का दर्जा किस जिले को किस जिले को प्रदान किया गया है, तो वो है आपके बिलासपुर जिले को। ठीक, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपके छत्तीसगढ़ महापौर संघ के अध्यक्ष। हमारे छत्तीसगढ़ में जो आपके जितने भी नगर निगम है, वर्तमान में आपके तेरह चौदह नगर निगम हो चुके हैं रिसाली को लेकर के। अभी फिलहाल आपके रिसाली में आपके नगर निगम चुनाव नहीं हुए, रिसाली आपका नवनिर्मित नगर निगम है। तो फिलहाल आपके जो आपके तेरह नगर निगम मौजूद है और इस तेरह नगर निगम में जो आपके तेरह महापौर है तो उनका एक यूनियन है, उनका एक संघ है, तो उन संघ उस संघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं आपके एजाज ढेबर। एजाज ढेबर जो कि वर्तमान में आपके रायपुर के महापौर है। रायपुर के महापौर एजाज ढेबर छत्तीसगढ़ महापौर संघ के अध्यक्ष है। नेक्स्ट है आपके छत्तीसगढ़ के नए मुख्य सचिव यानी कि चीफ सेक्रेटरी। छत्तीसगढ़ के नए मुख्य सचिव है आपके अमिताभ जैन, जिन्होंने एक नवंबर से अपना पदभार ग्रहण किया है। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा कि प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन है, आपके अमिताभ जैन। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका समर्पण योजना। समर्पण योजना जो कि छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग के द्वारा रायपुर जिले में चलाया जा रहा एक योजना है। समर्पण योजना रायपुर जिले में छत्तीसगढ़ पुलिस विभाग के द्वारा चलाया जा रहा है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य वरिष्ठ नागरिक या साठ वर्ष से अधिक आयु के जो आपके नागरिक है उनकी समस्याओं का त्वरित निराकरण करना, यानी कि जो बुजुर्ग व्यक्ति है, जो वरिष्ठ व्यक्ति है, जिनकी आयु साठ वर्ष से अधिक हो चुकी है, तो उनकी समस्याओं को तुरंत सॉल्व करना, उनकी समस्याओं का त्वरित निराकरण करना। देखिए इस योजना के तहत जो है ये जो आपके वरिष्ठ नागरिक या साठ वर्ष से अधिक आयु के जो नागरिक है उन्हें एक फॉर्म भरना होगा। उस फॉर्म भरने के पश्चात वो इस योजना के सदस्य बन सकते हैं। अगर उस व्यक्ति की अगर कोई भी समस्या है तो उस समस्या का निराकरण करने के लिए इस योजना के तहत एक अफसर को जिम्मेदारी दी जाएगी और उस समस्या का जब तक निराकरण नहीं हो जाता तब तक यह जो अफसर है ये इस समस्या के निराकरण करने के लिए आपका उत्तरदायी होगा। ठीक है, तो यह है समर्पण योजना जो कि आपके रायपुर जिले में पुलिस विभाग के द्वारा वरिष्ठ नागरिक या बुजुर्ग बुजुर्ग नागरिकों के लिए आपकी चलाई जा रही योजना है। नेक्स्ट है आपका प्रदेश का इकलौता fossil park. Fossil park, fossil का मतलब होता है जीवाश्म, जीवाश्म मतलब जीवों का अंश।
देखिए जीवाश्म पत्थरों पे जो है, पत्थरों पे आपके जीवों के करोड़ों वर्ष पुराने अंश पाए जाते हैं। करोड़ों वर्ष पुराने अंश मतलब देखिए आगे अभी बताता हूं, जैसे कि हमारे प्रदेश में आपका मरीन फॉसिल पार्क ये मौजूद है मनेन्द्रगढ़ कोरिया में। मनेन्द्रगढ़ कोरिया में मरीन, मरीन का मतलब क्या होता है? समुद्र। समुद्री जीव फॉसिल पार्क मौजूद है आपके मनेन्द्रगढ़ कोरिया में, जो लगातार उपेक्षा का शिकार हो रहा है। इसमें ना ही आपके प्रदेश सरकार इस पर ध्यान दे रही है, ना ही आपके कोरिया जिले का जिला प्रशासन इस फॉसिल पार्क पर ध्यान दे रहा है। ये जो आपका मरीन फॉसिल पार्क है ये प्रदेश का इकलौता फॉसिल पार्क है। ये हसदेव नदी के किनारे मौजूद है, ठीक है, हसदेव नदी के किनारे मौजूद है, जहां पर आपके समुद्री जीवों के समुद्री जीवों के आपके पच्चीस करोड़ साल पुराने जीवाश्म यहां पर मिले हैं। देखिए जी एस आई ने यानी कि जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने वर्ष उन्नीस सौ बयासी में इस आपके फॉसिल पार्क को, मनेन्द्रगढ़ में स्थित इस मरीन फॉसिल पार्क को नेशनल जियोलॉजिकल मोन्यूमेंट्स के मोन्यूमेंट्स में इसे शामिल किया था। देखिए ये जो आपका जीवाश्म का जो अध्ययन है ये कहलाता है आपका पैलेंटोलॉजी। इंपॉर्टेंट है, ये आपके पूछा जाता है जब साइंस वाला जब पोर्शन आता है जी एस में, तब पूछा जाता है कि जीवाश्म का जो अध्ययन है ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है आपका पैलेंटोलॉजी। ठीक, देखिए जीवाश्म समुद्री जीवों का अंश, यानी कि जो, जो आज से जो है करोड़ों वर्ष पहले जो समुद्री जीव जो मौजूद थे वो या तो आपके पर्यावरण यानी कि प्राकृतिक परिवर्तन के कारण या समुद्र का पानी सूख जाने के कारण ये मर गए। मरने के पश्चात जो इनके शरीर के अवशेष थे वो पत्थरों के बीच में दबे रह गए। करोड़ों साल साल बीतने के बाद जो है इनके जो शरीर के अवशेष है वो आपके जीवाश्म में परिवर्तित हो गए, यानी कि फॉसिल में परिवर्तित हो गए। तो ये कहलाता है आपका जीवाश्म। तो ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि हमारे छत्तीसगढ़ का जो मनेन्द्रगढ़ है ये आज से करोड़ों साल पहले जो है यहाँ पर समुद्र हुआ, समुद्र जो है यहाँ पर रहा होगा। ठीक, इसमें ये जो समुद्री जीवों के जो जीवाश्म है ये मिल रहे हैं आपके मनेन्द्रगढ़ कोरिया जिले में। ठीक है, यहाँ पर हमारे प्रदेश का एकमात्र मरीन फॉसिल पार्क भी मौजूद है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपके स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश मीडियम स्कूल योजना। प्रदेश के मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा एक नवंबर यानी कि जब प्रदेश का जब आपका स्थापना दिवस था, एक नवंबर दो हज़ार बीस को आपके स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश मीडियम स्कूल योजना प्रारंभ किया गया। ठीक है, डेट इंपॉर्टेंट है, डेट याद रखिएगा, एक नवंबर दो हज़ार बीस प्रदेश की स्थापना दिवस, एक नवंबर को हमारे छत्तीसगढ़ का गठन हुआ था। इसका उद्देश्य क्या है? बच्चों को अंग्रेजी माध्यम में बेहतर शिक्षा उपलब्ध कराना। इस योजना के अंतर्गत प्रथम चरण में आपके बावन यानी कि बावन इंग्लिश मीडियम स्कूल स्थापित किए जाएंगे तथा आगामी सत्र यानी कि अगले सत्र में आपके सौ इंग्लिश मीडियम स्कूल स्थापित किए जाएंगे। स्वामी आत्मानंद, देखिए ये जो स्वामी आत्मानंद है इनके बारे में एक छोटा सा बैकग्राउंड स्टोरी जान लीजिए। स्वामी आत्मानंद जिनका जन्म हमारे छत्तीसगढ़ के रायपुर में हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस में हमारे छत्तीसगढ़ के रायपुर में स्वामी आत्मानंद का जन्म हुआ था। ये समाज सेवा और शिक्षा के कार्य में लगातार लगे हुए थे।
गांधी जी का जो आपके वर्धा में जो सेवाग्राम आश्रम था, इस सेवाग्राम आश्रम में भी इन्होंने काफ़ी समय व्यतीत किया। स्वामी विवेकानंद की जीवन शैली से काफ़ी प्रभावित थे, इस कारण से ये जो है आपके समाज सेवा के कार्य में लगे रहे। इन्होंने आई ए एस की परीक्षा भी उत्तीर्ण की थी। तो इनके इनसे संबंधित इन ये जो है इनकी इनका जो है शिक्षा के क्षेत्र में योगदान को देखते हुए हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा स्वामी आत्मानंद शासकीय इंग्लिश मीडियम योजना प्रारंभ किया गया है। ठीक है, कब प्रारंभ किया गया है? एक नवंबर दो हज़ार बीस को, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है आपका पिलखा पहाड़। पिलखा पहाड़ जो कि आपके अंबिकापुर में मौजूद है, सरगुजा जिले के अंबिकापुर में मौजूद है पिलखा पहाड़, जहां पर प्रदेश का मिनी जंगल सफारी विकसित किया जा रहा है। ठीक है, पिलखा पहाड़ को प्रदेश के मिनी जंगल सफारी के रूप में विकसित किया जा रहा है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, प्रश्न पूछा जाएगा कि पिलखा पहाड़ कहां अवस्थित है, तो ध्यान दीजिएगा सरगुजा जिले के अंबिकापुर में अवस्थित है पिलखा पहाड़। नेक्स्ट है आपका All India Forum of RERA chairman. All India Forum of RERA chairman ये नियुक्त किए गए हैं आपके विवेक ढांड। विवेक ढांड जो कि छत्तीसगढ़ के रेरा के चेयरमैन हैं। देखिए रेरा क्या होता है, रेरा का फुल फॉर्म होता है आपका Real Estate Regulation and Development Act, ठीक, जो कि आपके रियल इस्टेट यानी कि जो जमीन जो जमीन की जो रजिस्ट्री होती है, जो उसकी खरीदी बिक्री होती है, उसका जो है आपका विनियमन करता है, यानी कि उसकी देखरेख करता है, उसकी कानूनी निगरानी करता है। तो हमारे छत्तीसगढ़ रेरा के अध्यक्ष है आपके विवेक ढांड, जिन्हें अब All India All India Forum of RERA RERA का चेयरमैन नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है छत्तीसगढ़ विचारमाला। अभी आपके एक नवंबर को जब छत्तीसगढ़ का जब छत्तीसगढ़ निर्माण दिवस जब मनाया जा रहा था, तो उस समय जो है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा छत्तीसगढ़ विचारमाला छत्तीसगढ़ विचारमाला एक पुस्तकों का नौ पुस्तकों का कलेक्शन है, जिसे छत्तीसगढ़ विकास माला के रूप में इन पुस्तकों का विमोचन किया गया। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ विचारमाला जो कि आपके नौ पुस्तकों का एक कलेक्शन है, इसमें आपके कौन कौन से पुस्तकें शामिल है, जैसे कि आपके हमारे राम हमारे बापू, न्याय न्याय विरासत और विस्तार, पहल संबल, आवश्यकता बोधघाट महत्ता इंद्रावती, जनगण मन की विजय गाथा मनरेगा, लोकवाणी आपकी बात मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के साथ, जय हिंद जय छत्तीसगढ़। ये जो है आपके पुस्तकों का कलेक्शन है जिसे छत्तीसगढ़ विचारमाला के रूप में आपका विमोचित किया गया है मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी के द्वारा। देखिए हम केवल इंपॉर्टेंट करंट अफेयर को करते हुए चल रहे हैं, बीच बीच में और भी बहुत आपके छोटे छोटे करंट अफेयर आते हैं, तो उससे अगर आपको अपडेट होना है तो आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। अभी हम जो है आपके छत्तीसगढ़ के बस्तर दशहरा को लेते हुए नहीं चल रहे, क्योंकि लास्ट ईयर जो है हमने छत्तीसगढ़ के बस्तर दशहरा को काफ़ी डिटेल में कवर किया है, ठीक है, तो वही वही चीज़ों को बार बार कवर करने से कोई मतलब नहीं है। तो फिलहाल जो है आज जितना बताया गया है उसे कवर करते हुए चलिए, एक्स्ट्रा अपडेट रहना है तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बाकी देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चलिए।